नमस्ते टू आल माई फ्रेंज सबको नमस्कार खुलूंखा चिबाई मैं आपसे सबसे पहले आपको सौरी बोलना चाहता हूँ कि मैं कल फेस्बुक लाइब में नहीं आया कल आप सब लोग जानते हैं कि हम लोग सुप्रीम कॉर्ट में थे और सवेरे दस बज़े से लेकर चार बचे तक हम लोग सुप्रीम कॉर्ट में ही थे उसके बाद हमारे जो तीप्रा स्टूडन्स और जो इंप्लोईज है दिली में उनके संग बात किया, मीडिया के संग बात किया, लोयर के संग बात किया तो उसके बाद काफी ठक चुका था, इसके लिए मैंने मुझे लगा कि कल रात मैं Facebook Live नहीं करके आ जाओं और आप सब को update दूँ कि हमारा क्या situation है आज सबसे पहले बहुत अच्छा ख़बर है, very good news, कि Supreme Court ने clearly Government of India को कहा है कि आप थ्रिपुरा, आसाम, basically North East को Rest of India से अलग रखिए जब Citizenship Amendment Act का कानून को लागू करने के लिए आप कानून बना रहे हैं क्यूंकि थ्रिपुरा का problem इंडिया के दूसरे problem से अलग है, आसाम का North East का problem Rest of India से अलग है इसी के लिए Supreme Court ने clearly direct किया है Government of India को कि ये segregation किया जाए और Supreme Court ने 31st October, 31st October तक time दिया है, सब को writing में देने के लिए कि हम अपना written submission दें और most likely ये three judge bench में भी आ सकता है, और मुझे क्या अच्छा लगा कि Supreme Court का Chief Justice खुद उन्होंने clearly identify किया है कि थ्रिपुरा आसाम अलग और पूरा इंडिया अलग, मतलब कि North East को अलग रखिया आप, North East का problem अलग है, North East का challenges अलग है North East में indigenous लोग बहुत रहते हैं, North East में जमीन का हमें हमेशा खत्रा रहता है, आप कभी भी नहीं देखेंगे कि कोई बांगलादेश का व्यक्ति कहीं और जा रहा है लेकिन आसाम, मेगाले, तृपरा में वो लोग आते जाते रहते हैं, इसी के लिए Citizenship Amendment Act में Supreme Court ने हमारा point of view लिया है कि आप इसको पूरे इंडिया के संग क्लब नहीं कर सकते हैं, इसका फिर से hearing होगा, जहां तक Chief Justice ने औरली पताया है, most likely three judge bench होगा यह हमारा point था, सबसे पहले, it's a good victory दूसरा point है, मुझे बहुत queries आ रहे हैं, regarding 10,323 मैंने हमारे कपिल सिबल जी, जो बहुत eminent lawyer है, उन से बात किया है और उन्होंने यह case को अपने संग लेने के लिए उन्होंने हाँ भी कह दिया है अब हम इसका applications फाइल कर रहे हैं, और मुझे लगता है कि अगले 8 से 10 दिन के अंदर आज है 13 तारिक, तो 23 तक हम इसको फाइल करने के लिए तयार हो जाएंगे और हमारा पूरा आशा है कि यह मामला admit होगा और देखिए, 10,323 stitches में जो लोगों को नौकरी गया है हमें सबको chance देना चाहिए कि उनका भी जिंदगी वापस अपने पुराने line में आ जाए तो मैं इसमें politics नहीं करना चाहता हूँ मैं फिर से बोल रहा हूँ 10,323 को आप इसको politics में मत लाइए मुझे आपका vote नहीं चाहिए बहुत लोग ने मुझे फोन करके कहा है कि महराज आप हम भी support करेंगे तो हम आपको vote देंगे मुझे आपको vote नहीं चाहिए मैंने आपको एक commitment दिया था और मेरा commitment था कि मैं आपका मामला court में ले जाओंगा और court को दे करने दिजिए पैसा का खर्च मैं करूँगा ना political gain चाहिए मैं मुझे अपने दिल के अंदर कुछ शांती चाहिए कि मैंने कुछ वादा किया था मैं वो वादा पूरा करना हूँ और मुझे आशा है कि अगर हम बड़े बड़े lawyers को अच्छे अच्छे lawyers को अगर इसमें रखेंगे तो कुछ ना कुछ solution निकलेगा तुरुपरा में हमें नौकरी चाहिए तुरुपरा में economic development चाहिए और उस समय अगर हम लोगों को नौकरी से हटा देंगे तो economic development तुरुपरा का कैसे होगा तुरुपरा में अगर आप employed को unemployed बनाएंगे तो आप economic progress तुरुपरा में कैसे ला सकते हैं तो 10,323 में जहां में बहुत teachers भी अपने गाउं से हैं, rural area से हैं, पहाड से हैं, उनका relief हमें उनको देना चाहिए, क्योंकि अगर teachers ही unemployed हैं, तो students को कहां में सिक्षा मिलेगा, अगर गाउं में students ही uneducated हैं, तो उसको नौकरी आने वाले दिन में कहां मिलेगा, तो education is very important, और मुझे लगा कि इस विशे में politics से हट कर ये मामला को आगे लिया, तो ये हमारे लिए अच्छा रहेगा, दूसरा point, तीसरा point, मैंने बहुत सोचा हैं कि आने वाले दिन में अपने, this is for all my Tipra Motha workers, अपना greater Tipra land का जो हमारा movement है, तीप्रा हा के लिए है, जो Tipra Saak का movement है, सब लोग को लगता है कि ये movement, एक party का movement है, हाँ Tipra Motha इसको आगे ले जा रहा है, आपके प्यार से, आपका समर्थन से, लेकिन जब Tipra Motha government of India से बात करने की लिए बात ready होगा, तो मेरे दिल में आशा है कि ये सिर्फ ये negotiation, सिर्फ एक political party और government of India की बीच में ना हो, मैं चाहता हूँ कि जब हम government of India से अपने की प्राशा का constitutional solution, permanent solution in writing मांगे, तो उस समय, उस dialogue में हमें civil society, अपने होदाज, अपने ओकराज, चांताई, चोधरी, अपका हमें समर्थन चाहिए, दूसरे political parties, NGOs, उनका भी समर्थन चाहिए, क्योंकि मैं एक full and final settlement करना चाहता हूँ, मैं जानता नहीं हूँ कि कितने दिन तक ये मैं continue करो, लेकिन मैं अपने लोगों को कुछ constitutionally protect करना चाहता हूँ, अपना जमीन, अपना political rights, अपना economic rights, अपना भवश्य, तो अगर मुझे लगा कि ये सिर्फ तीप्रा मौता ही अकिला करेगा और इसमें और कोई शामिल नहीं होगा, तो ये गलत बात है, I think it's a wrong thing, तो I, मैं सोच रहा हूँ कि आने वाले दिन में, NGOs को, different political parties को, कोई हो, IPFT हो, जन्जाती मौर्चा हो, MBBWS हो, Movement for Cockborough हो, Joint Action Committee हो, Engineers Group हो, TSF हो, जो भी हो, मैं अपने Council of Tiprasahodas, Tipras Chiefs, सबको मैं उनसे बात करके, उनको शामिल करके, मैं Government of India से एक negotiation करना चाहता हूँ, अगर Government of India सिर्फ एक political party से बात करेगा, तो इसका solution नहीं निकलेगा, मैंने सोचा है, मैंने observe भी किया है, TNV Accord साइन हुआ, तो ATTF निकला, ATTF Accord साइन हुआ, तो NLFT निकला, उसके बाद IPFT ने कुछ agreement साइन किया with Government of India 2018 में, उसके बाद TIPRA मौथा निकला, आज TIPRA मौथा कुछ sign करेगा, उसके बाद कोई और निकलेगा, मैं चाहता हूँ कि हमारे लोगों को permanent solution मिले, एक party का नहीं, अगर मैं सिर्व अपने party के तरफ से देखूंगा, तो मुझे short term फाइदा है, लेकिन अगर मैं long term TIPRA सा को कुछ देना चाहता हूँ, तो मुझे स सोच रहा हूँ कि आने वाले दिन में, I will invite all groups, all NGOs, जिसको interested है, जो interested है, हमारे TIPRA सा का एक final solution के लिए, जब हम लोग दिल्ली जाकर बात करेंगे, तो क्या सिर्व एक political party बात करेगा, कि दौभा बात करेगा, और अगर दौभा को बात करना है, तो हमें एक all subgroup को invite करके, ये ब करना चाहिए, ये मेरा thinking है, बहुत लोग बुलेंगे कि ये politically ठीक नहीं होगा, लेकिन मैं एक political party के लिए बात नहीं कर रहा हूँ, मैं TIPRA सा, हमारे 14 लाग TIPRA सा का permanent solution के लिए बात कर रहा हूँ, और इसमें अगर हमारा traditional heads भी आजाए, होदा भी आजाए, चोधरी भी आज आजाए, हमारे चांताई भी आजाए, हम लोगों के ओकराज आजाए, समाज आजाए, तो क्या problem है, क्योंकि हम उनको भी छोड़कर अपने TIPRA सा को बचा नहीं सकते हैं, अगर TIPRA को अपने survival and existence के लिए fight करना है, तो सिर्फ politicians से बाहर भी हमको सोचना चाहिए, बहुत politicians लोग अब बोलेगे कि बुबागरा क्या बोल रहा है, लेकिन मैं आपको एक बात याद दिलाना चाहता हूं, कि politicians दोफा से बड़ा नहीं होता है, तो जब भी हमें एक, और मुझे लगता है कि एक बार final solution हमको करना चाहिए, क्योंकि हम लोग हमेशा election के पहले बड और government of India को अगर हमें seriously लेना है, तो हमें एक होकर एक आवाज में बात करना पड़ेगा, ये मेरा तीन points था, मैं आप सबको thank you बोलना चाहता हूं, आपने मुझे बहुत प्यार दिया है, मैं आपके लिए fight कर रहा हूं, for you, health permitting, लेकिन मैं जानता हूं कि अगर तीपरास्ता नेशन को आगे बढ़ना है, then the youth need to be with me, the women need to be with me, the mothers need to be with me, and of course, the entire society needs to be with me. अगर आपको लगता है कि मेरा दिल सफा है, अगर आपको लगता है कि मैं सही रास्ते में जा रहा हूं, अगर आपको लगता है कि मैं system को change करके कुछ हट के काम करना चाहता हूं, तो आप मुझे please support कीजे, और अगर आपको लगता है कि सिर्फ जहंडा उठाकर, किसी को गाली बगकर, political slogans देने से हमारा समस्या का हल हो जाएगा, तो जो 70 साल से चल रहा है, वो और चलेगा, और जब 2026 में delimitation होगा, उसके बाद हमारे बारे कोई सोचने वाला भी नहीं ह आज CA के लिए मैंने commitment दिया था, मैं fight कर रहा हूँ, teachers के लिए मैंने commitment दिया था, मैंने fight कर रहा हूँ, greater TIPRLand के लिए मैंने बात किया था, आज भी मैंने अपने original position से एक कदम भी में पीछे नहीं किया हूँ, लेकिन चाहता हूँ कि हमारे पूरे TIPRAR सा एक होकर, all party, all NGOs, all social organization मिलकर, बेटकर, decide करें कि आने वाले दिन में हम क्या करेंगे, अगर हमें government of India को अपना position दिखाना है, तो एक आवाज में दिखाना चाहिए, या अलग-अलग आवाज में एक ही बात बोलना चाहिए, क्योंकि हम लोग सब अगरी करते हैं, गर्नमुक्ती परिशद हो, IPFT ह हो, MBBWS हो, तीपरा मौथा हो, कोई भी हो, अपने Council of तीपरासा होदाज हो, कोई भी हो, TSF हो, हम लोग सब अगरी करते हैं, कि आज थृपरा में तीपरासा के संग नाइंसाफी हुआ है, सतर साल में पूरा नौर्थी से अगरी करता है, कि तीपरासा के संग गलत हुआ है, और अगर आज हमें permanent settlement चाहिए, permanent constitutional solution in writing चाहिए, तो हमें एक आवाज में government of India को भी बताना पड़ेगा, कि आप हमें divide करके, अलग-अलग करके, हमारा solution नहीं निकाल सकते हैं, एक संग, एक परिवार होकर हमसे बात कीचे, मैं ready हूँ, मैं सबसे मिलने के लिए तयार हूँ, आ अलग NGO मीट रखोंगा, civil society का मीट रखोंगा, and I would like to bring a single voice to the solution, permanent constitutional solution for the तीपरासा people, ये मेरा position है, बलाए बलाए नहां भाए, thank you, God bless you, तीपरा मौथा आएक लगतां, तीपरासाद दफा आएक लगतां, तीपरा आएक लगतां.